नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे vitamin-a deficiency होने के लक्षण क्या है, आप इसे कैसे पूरा करेंगे और कम होने के बाद आपको जो समस्याएँ स्टार्ट होंगी वो क्या-क्या आएंगे, क्यों कम होता है, कहाँ पर ये मिलेगा, कैसे आप इसे पूरा कर सकते हैं। बहुत ही आसान शब्दों में इस छोटे से वीडियो में हम समझेंगे। तो आज फिर लिख करके लाए हूँ और आप सभी को स्टेप बाय स्टेप फिर समझाने की कोशिश करता हूँ विटामिन ए के बारे में। विटामिन ए को रेटिनॉल भी कहते हैं। आपने आमतौर पर कई जगह पर देखा होगा, कई टैबलेट्स फॉर्म या फिर कई जो कैप्सूल फॉर्म आता है स्पेशली, तो उसमें रेटिनॉल फॉर्म देखने को मिलता है और यहाँ पर इसे कॉमनली हम विटामिन ए बोलते हैं। तो स्पेशली हमारी आँखों के लिए, हमारी एपिथेलियल टिश्यूज़ जो होते हैं उनके लिए और स्पेशली आँखों की रॉड और कॉन्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो इसलिए आज विटामिन ए को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो समझ लेते हैं। और पिछली वीडियो में जाना था गले के जो सिम्टम्स हैं या फिर आपको आठ ऐसे लक्षण हैं जिनकी वजह से जो लक्षण आपको प्रेजेंट हैं तो आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए, आपको तुरंत अपने डॉक्टर से मिल लेना चाहिए। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो आपको आई बटन में देखने को ज़रूर मिल जाएगा। इस वीडियो को बहुत ज़्यादा महत्व दिया गया है और इस वीडियो में बहुत ज़्यादा आपका प्यार देखने को मिला है। काफ़ी सारे लाइक्स हैं, काफ़ी सारे कमेंट्स हैं और उस वीडियो में हर कमेंट का मैंने आंसर भी दिया है और आगे भी देता रहूँगा, तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। काफ़ी सारे ऐसे डेंजरस साइन है जो आपको देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहले समझ लेते हैं विटामिन ए के जो फंक्शंस होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। सबसे पहला फंक्शन होता है रोड और जो कॉन्स होते हैं हमारी आंखों के अंदर। जो रॉड्स होते हैं वो नाइट विजन के लिए होते हैं। नाइट विजन यानी कि जो डिम लाइट होती है, डिम विजन में, डिम लाइट में काम करते हैं। और जो हमारे कॉन्स होते हैं वो हमारे ब्राइट लाइट में काम करते हैं। तो जब हमारे अ, शरीर में विटामिन ए की डेफिशिएंसी हो जाती है तो इनके अंदर एनाटॉमिकल चेंजेस देखने को मिलते हैं, स्पेशली रॉड्स के अंदर और कॉन्स के अंदर, ठीक है। इसके अलावा जो हमारी आंखें हैं, जो हमारा विज़न है, उसके लिए इंडिस्पेंसेबल है, यानी कि बहुत ज़्यादा आवश्यक है हमारी रोशनी के लिए, हमारी आँखों के लिए। इसके तीसरा फंक्शन है हमारी एपिथेलियल जो टिश्यूज़ होते हैं उनको सही रखने में, सही फंक्शंस के लिए उनकी, उनको डैमेज नहीं होने देना या फिर वहाँ पर कोई बीमारी नहीं होने देना, कैंसर जैसी बीमारियों से ये बचाता है। तो एपिथेलियल टिश्यू के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। एपिथेलियल टिश्यूज़ कहाँ कहाँ होते हैं आगे इस वीडियो में हम समझेंगे। स्किन लिए, स्किन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आई के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एपिथेलियल टिश्यूज़ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, यूरिनरी ट्रैक्ट के लिए ज़्यादा ज़रूरी है, रेस्पिरेटरी और इंटेस्टाइनल लाइनिंग के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो विटामिन ए केवल आंखों से इसका संबंध नहीं है, आप इसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आप इसको बहुत अच्छे से समझिएगा, बहुत अच्छा टॉपिक है। और इसके अलावा ये ग्लैंडुलर जो टिश्यूज़ होते हैं, ग्लैंडुलर और एपिथेलियल टिश्यूज़ होते हैं, उसमें भी बहुत अच्छा ज़रूरी माना जाता है। इसके अलावा जो हमारे इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है, बार बार इन्फेक्शन होता है, तो इसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर विटामिन ए की कमी है शरीर में तो आपको ये समस्या देखने को मिलेगी कि बार बार इन्फेक्शन होता है, ऐसी समस्या देखने को मिलेगी। कैंसर से बचाएगा, कौन से कैंसर से बचाएगा ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और ये हमारे इम्यूनिटी को बचाने के लिए और इन्फेक्शन से लड़ने के लिए इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। तो अगर हमें इम्यूनिटी को बूस्ट करना है, हमें हेल्दी रहना है, तो विटामिन ए हमें लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब इसके हम समझ लेते हैं कि कारण क्या है। अगर किसी के शरीर में ये विटामिन ए कम हो जाता है तो क्या-क्या कारण हो सकते हैं। फिर इसके आगे हम और भी समझेंगे कि इसके लक्षण क्या देखने को मिलेंगे और आंखों में कौन सी कौन सी बीमारियां हमें देखने को मिलेंगी। तो सबसे पहला जो कारण है वो हो सकता है कि पेशेंट डाइट में ही नहीं ले रहा हो, यानी कि जो प्रॉपर अमाउंट होता है वो प्रॉपर अमाउंट में मरीज विटामिन ए को नहीं ले रहा है। तो इसके कई कारण होते हैं कि उसकी डाइट प्रॉपर नहीं है, या फिर कोई कई सारे पुअर पर्सन होते हैं उनके पास अवेलेबल नहीं होती सारी चीज़ें, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में उनको दिक्कत आ सकती है, यानी कि डाइट में ही कम लेना, खाने पीने में ही विटामिन ए, हम ऐसी चीज़ें नहीं खा रहे हैं जिसमें विटामिन ए होता है। इसके अलावा हो सकता है एब्जॉर्ब नहीं हो रहा हो कि जैसे हमने कोई भी चीज़ खाई या विटामिन ए की कोई चीज़ खाई, जैसे कैरेट है, अगर हमने वो खाया लेकिन हो सकता है कि वो एब्जॉर्ब ही नहीं हो रहा हो या फिर वो सही तरीके से कन्वर्ट नहीं हो रहा हो, ऐसी कंडीशन भी हो सकती है। प्रेगनेंसी में इसकी कमी आ सकती है। अगर प्रेगनेंसी है और उस महिला को अगर विटामिन ई नहीं दिया गया तो उसके कॉम्प्लिकेशंस बच्चे में देखने को मिल सकते हैं। और इन्फेंट्स जो होते हैं, चिल्ड्रंस जो होते हैं, उनमें इसकी कमी देखने को मिल सकती है, स्पेशली चिल्ड्रंस में, क्योंकि इन्फेंट्स तो प्रेगनेंसी के बाद की प्रोसेस है, जैसे प्रेगनेंसी डिलीवरी हो गई तो उसके बाद एक साल तक जो बच्चा होता है उसे इन्फेंट्स कहते हैं। तो इन्फेंट्स में कमी कब देखने को मिलेगी? जब जब माँ प्रेगनेंसी के दौरान विटामिन ए नहीं लेगी तब इन्फेंट्स में कम देखने को मिल सकती है। लेकिन अगर कोई चिल्ड्रंस है उसको डाइट सही तरीके से नहीं मिल रही है तो उसमें कमी देखने को मिल सकती है। और प्रेगनेंसी में स्पेशली लास्ट ट्राइमेस्टर जब होता है उसमें कम हो जाता है विटामिन ए। तो लास्ट ट्राइमेस्टर में विटामिन ए का बहुत अच्छा ध्यान हमें रखना चाहिए, स्पेशली प्रेगनेंसी में। डायरिया, अगर किसी को डायरिया हो जाता है यानी कि दस्त लगना, किसी को लंबे समय तक क्रॉनिक दस्त हो रहे हैं, मरीज को आराम नहीं मिल रहा है, काफ़ी सारी दवाइयाँ ले ली, तो ऐसी कंडीशन में विटामिन ए की डेफिशिएंसी देखने को मिल सकती है। लेकिन यहाँ इंडिया में ये कॉमन नहीं है, क्योंकि इंडिया में हम प्लांट बेस्ड जो फूड होते हैं हम उन्हें सर्व करते हैं, उन्हें खाते हैं, इसलिए इंडिया में इसकी कमी ज़्यादा देखने को नहीं मिलती। लेकिन जो अफ्रीका जैसे देश हैं, अफ्रीका, साउथ ईस्ट एशिया जहाँ जो कंट्रीज़ हैं, वहाँ पर इसकी कमी बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। इंडिया में हम प्लांट बेस्ड फूड खाते हैं, जैसे कि स्पाइनच वगैरह है, जो प्लांट से बनी हुई सब्जियाँ हैं, जैसे सब्जी है, फ्रूट्स वगैरह है, तो इनमें देखने को मिलता है। तो अब हम समझ लेते हैं कि अगर विटामिन ए कम हो जाता है तो कौन सी कौन सी बीमारियां हमें देखने को मिलेंगी। तो सबसे ज़्यादा ऑक्यूलर, ऑक्यूलर यानी आंखों से संबंधित बीमारियां ज़्यादा देखने को मिलती हैं।
नंबर वन, जैसे कि कोन्स और रॉड्स में सही तरीके से उसके फंक्शंस नहीं होना, एनाटॉमिकल चेंजेस देखने को मिलते हैं और ये सही तरीके से काम नहीं कर पाते हैं अगर आपको vitamin-A deficiency होगी। रॉड और कोन्स हमारी आंखों के अंदर मिलते हैं, फाइबर्स टाइप के होते हैं, ठीक है। नाइट ब्लाइंडनेस देखने को मिलेगी, नाइट ब्लाइंडनेस हमें हो जाएगी अगर हम विटामिन ए सही मात्रा में नहीं लेते हैं या फिर कमी होती है तो। इसके अलावा वाइट आउट स्पॉट्स अगर आपने देखा हो तो वाइट आउट स्पॉट्स होता है आंखों के ऊपर इस साइड में या इस साइड में एक वाइट वाइट एक धब्बा टाइप का हो जाता है, वाइट आउट स्पॉट हो सकता है। कैरेटोमलेशिया हो सकता है, कॉर्नियल जेरोसिस हो सकता है, कंजक्टिवल जेरोसिस हो सकता है, जेरोप्थेल्मिया हो सकता है। अच्छा, जेरोप्थेल्मिया क्या होता है? ड्राई आई होता है। तो ड्राई आई यानी कि हमारी आंख के अंदर जो आंसू है वो प्रॉपर तरीके से नहीं बन रहा है। तो अगर आंखों के अंदर आंसू प्रॉपर तरीके से नहीं बनेगा या बनेगा ही नहीं तो ऐसी कंडीशन को हम कहते हैं जेरोप्थेल्मिया। ऐसी दिक्कतें हम मरीज को आ सकती हैं। तो यहाँ पर आपको ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा कि विटामिन ए की कमी से, डेफिशिएंसी से, vitamin-A deficiency से ये सारी दिक्कतें आपको आएंगी। अब बात कर लेते हैं कि इसका इलाज क्या है, इसके सोर्स क्या है। तो सबसे ज़्यादा ये जो पाया जाता है प्लांट बेस्ड फूड जो होते हैं और फोर्टिफाइड जो फूड्स होते हैं उनमें देखने को मिलता है। तो प्लांट बेस्ड फूड जैसे कि आपको सब्जियां हैं, जितनी सब्जियां होती हैं, जैसे स्पेशली स्पाइनेच की अगर हम बात करें तो इसमें देखने को मिलता है। और जो येलो फ्रूट्स होते हैं, येलो फ्रूट्स जैसे कि मैंगो है, पपाया है, इसमें देखने को मिल सकता है। पंपकिन्स है, इसमें भी देखने को मिलता है। कैरेट है, उसमें देखने को मिल सकता है। और जो मीट खाते हैं, जो मीट का सेवन करते हैं, उसमें लिवर है, एग्स है और डेयरी प्रोडक्ट्स जैसे मिल्क है, होल मिल्क होता है, चीज़ होता है, बटर होता है, इसमें भी देखने को मिलता है। फिश होता है, फिश ऑयल, लिवर ऑयल में देखने को मिलता है, मीट में देखने को मिलता है। और जो फिश लिवर ऑयल होता है, फिश लिवर ऑयल यानी कि जो फिश के लिवर होता है उसका ऑयल बनाया जाता है, उसके अंदर भी विटामिन ए देखने को मिलता है। ज़्यादातर आपने देखा होगा कि जो मछलियाँ होती हैं, मछलियों के अंदर बहुत ज़्यादा विटामिन ए की मात्रा मिली है और बहुत ज़्यादा ये विटामिन ए मछलियों के अंदर देखने को मिलता है। अगर हम बात करें कि डेली रिक्वायरमेंट क्या होती है इसकी, तो ये 600 माइक्रोग्राम पर डे के हिसाब से एक एडल्ट के लिए ज़रूरी होता है पर डे के हिसाब से। तो 600 माइक्रोग्राम पर डे के हिसाब से नीड होती है एक एडल्ट की विटामिन ए की। तो आज की इस वीडियो में मुझे लगता है कि विटामिन ए से संबंधित सारी बीमारियां और सारे कारण और सारे सिम्टम्स आप सभी को समझ में आ गए होंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही डिटेल होगा, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होगा और बहुत ही सरल होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं फिर मिलूंगा इसी तरीके से नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना प्यार देते रहिए और मुझे फीडबैक ज़रूर देते रहिए कि आपको वीडियो कैसे लगा, क्या आप इसी तरह के टॉपिक्स पढ़ना चाहते हैं। और आपको एक गुड न्यूज़ देनी है, आ, कुछ lectures मैं लेने वाला हूँ, जो जो lectures लेना चाहते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आपको एक नोटिफिकेशन ज़रूर मिल जाएगा, वहाँ पर हम lectures ही लेक्चर समझा करेंगे। अगर आप इच्छुक हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो मुझे इस वीडियो के कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं फिर मिलता हूँ इसी तरीके से नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना प्यार देते रहिए। नमस्कार, जय हिंद।